बिवानी मेंदरगड लोगसवा की नौ विधानसवा सीटों का एकजिट पॉल, पांच पर वीजेवी आगे तो चार पर कॉंग्रेस अटैली विधानसवा पे मुक्य मकाबला भाजपा की परत्यासी आरती सिंग राब और कॉंग्रेस परत्यासी अनीता यादव के बीच है एकजिट पॉल के अनुसार अटैली विधानसवा से आरती राब सिंग भाजपा की परत्यासी जीत रही है नागल चौधरी विधानसवा चेतर में मुख्य मकाबला कॉंग्रेस के परत्यासी मंजु चौधरी और भाजपा की परत्यासी अवैसिंग यादव के बीच है एफजिट पोल के अनुसार नागल चौधरी विधानसवा चेतर से कॉंग्रेस की परत्यासी मंजु चौधरी जीत रही है नार नौल विधानसवा छेतर में मुख्य मकाबला भाजपा के परत्यासी उमपरकास यादव और कॉंग्रेस के परत्यासी राव नरेंदर सिंग के वीच है एकजिट पोल के अनुसार नार नौल विधानसवा छेतर से बाजपा के प्रत्यासी ओमपरकास यादब जीत रहे है मेंदरगण विधानसवा छेतर में मुख्य मकावला भाजपा के प्रत्यासी कवर सिंग यादव और कॉंग्रेस के प्रत्यासी रावदान सिंग के वीच है एकजिट पॉल के अनुसार मेंदरगण विधानसवा चेतर से कॉंग्रेस के परत्यासी रावदान सिंग जीत रही है तोसाम विदानसवा चेतर में मुख्य मकावला भाजपा की परत्यासी शुरूती चौधरी और कॉंग्रेस के परत्यासी अनूरुद चौधरी के बीच है एक्जिट पॉल के अनुसार भाजपा की परत्यासी शुरूती चौधरी तोसाम विदानसवा चेतर से जीत रही है के प्रत्यासी राजवीर फर्टरिया जीत रहे हैं विवानी विदानसवा चेतर पे मुख्य मुकाबला भाजपा के प्रत्यासी घंश्याम सराफ और कॉंग्रेस और सीपियाम के प्रत्यासी कामरेड ओंपरकास के बीच है विवानी विदानसवा चेतर पे एकजिट कोल के अन एक्जिट पोल के अनुसार दादरी विधानसवा चेत से भाजपा के परत्यासी सुनिल सागवान जीत रहे हैं बाडरा विधानसवा चेतर में मुख्य मकाबला कॉंग्रेस के परत्यासी सौंबीर सिंग और भाजपा के परत्यासी उमेद पातुवास के बीच है एक्जिट पोल के अनुसार बाडरा विधान सभासे कॉंग्रेस के प्रत्यासी सौंबीर सिंग जीत रहे है यह सिर्फ एक आकड़ो के अनुसार एक्जिट पोल है यह प्रोपर नतीजे नहीं है ऐसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें